हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? मैं शुभम पुरोहित, आपका Geography एजुकेटर, स्वागत करता हूं आपके favourite YouTube channel Magnet Brains पर। Magnet Brains जो कि फेमस है पूरे इंडिया में क्वालिटी कंटेंट सिस्टमेटिकली प्रोवाइड करने के लिए, जहां पर आपको किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की सभी कक्षाएं मिलती हैं इंग्लिश मीडियम में, और छठवीं से लेकर बारहवीं तक हम आपको प्रोवाइड करते हैं हिंदी माध्यम में सभी कक्षाएं। साथ ही साथ अगर आप ई नोट्स और ई बुक्स लेना चाहते हैं तो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। हिंदी माध्यम में हम जिन बोर्ड्स को कवर करते हैं वो बोर्ड्स हैं Delhi board, Bihar board, UP board, MP board और राजस्थान बोर्ड। इन सभी बोर्ड्स में आप हमारी कक्षाएं अवेल कर सकते हैं। स्टूडेंट्स, हम लोग कक्षा बारहवीं की बुक जिसका नाम है भारत लोग और अर्थव्यवस्था, इस बुक का छठवां चैप्टर पढ़ रहे हैं। छठवें चैप्टर यानी भारत के संदर्भ में नियोजन और सतत पोषणीय विकास, इस चैप्टर को हम लोगों ने बहुत अच्छे से कंप्लीट कर लिया है। इस चैप्टर के कंप्लीट होने के बाद हम लोगों ने एनसीईआरटी सॉल्यूशंस, मतलब आपके एनसीईआरटी की जो टेक्स्ट बुक है उसमें जो क्वेश्चंस दिए गए हैं उनके मॉडल आंसर्स देख लिए थे। साथ ही साथ हम लोगों ने miqs क्वेश्चंस भी देख लिए थे। आज के इस वीडियो में हम लोग आपके लिए लेकर आए हैं most important questions. दरअसल एग्जाम टाइम में आप लोगों की डिमांड होती है कि सर इस चैप्टर से संबंधित जो इंपॉर्टेंट प्रश्न होते हैं ना, एक बार हमें बता दीजिए, चैप्टर बहुत बड़ा है। तो बस आपकी इसी डिमांड को फुलफिल करता है Magnet Brains, और हम हर चैप्टर से संबंधित कुछ most important questions आप लोगों के लिए लेकर आते हैं। आज का ये जो चैप्टर है भारत के संदर्भ में नियोजन और सतत पोषणीय विकास, इस चैप्टर से संबंधित जो भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है आज की इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं। वीडियो अगर पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है, और कोई डाउट होता है तो बिना हिचके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सबसे पहले हम कुछ ऑब्जेक्टिव प्रश्न देखेंगे, उसके बाद अति लघुत्तरीय, फिर लघुत्तरीय और दीर्घोत्तरीय प्रश्न। सबसे पहला जो प्रश्न है वो है प्रादेशिक नियोजन का संबंध क्या है। मैंने आप लोगों को नियोजन से संबंधित दो अप्रोचेस बताई थी। पहली अप्रोच सेक्टोरल यानी खंडीय नियोजन और दूसरा प्रादेशिक नियोजन। प्रादेशिक नियोजन का अर्थ क्या है एक बार हम लोग देख लेते हैं। अर्थ, आर्थिक व्यवस्था के विभिन्न सेक्टरों का विकास, क्षेत्र विशेष के विकास का उपागम, परिवहन, जल तंत्र में क्षेत्रीय अंतर या फिर ग्रामीण क्षेत्रों का विकास। तो मैंने आप लोगों को बताया था, नाम से ही स्पष्ट है, प्रादेशिक मतलब अलग-अलग प्रदेशों के लिए अलग-अलग प्लानिंग, इसी को बोलते हैं प्रादेशिक नियोजन, यानी कि क्षेत्र विशेष के विकास का उपागम या अप्रोच है ये। क्षेत्र विशेष मतलब कोई एक पर्टिकुलर क्षेत्र होता है वो दूसरे क्षेत्र से किस प्रकार अलग होता है, उसकी प्लानिंग अलग होती है, इसे ही हम लोग प्रादेशिक नियोजन बोलते हैं।
लेकिन अर्थव्यवस्था के विभिन्न सेक्टरों यानी सेक्टोरल प्लानिंग जो होती है वो अलग होती है, उसे हम खंडीय नियोजन बोलते हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी। सी और डी तो हमारे सिलेबस में ही नहीं है। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, क्षेत्र विशेष के विकास का उपागम। दूसरा प्रश्न देखते हैं, आईटीडीपी निम्नलिखित में से किस संदर्भ में वर्णित है? आईटीडीपी का फुल फॉर्म आप लोगों को पता होना चाहिए हिंदी में और इंग्लिश में। हम लोग जब भरमौर जनजाति के बारे में पढ़ रहे थे, जो एक हिमाचल प्रदेश की अधिसूचित जनजाति है और बहुत पिछड़ी जनजाति है, तो उसके विकास के लिए हम लोगों ने ये स्कीम पढ़ी थी आईटीडीपी, मतलब इंटीग्रेटेड ट्राइबल डेवलपमेंट प्रोग्राम। तो इसका मतलब क्या है आप लोगों को यहां पर बताना है। तो इंटीग्रेटेड का मतलब होता है समन्वित, ठीक है। टी का मतलब होता है ट्राइबल यानी जनजातीय, समन्वित जनजातीय। डी का मतलब है डेवलपमेंट यानी विकास, और पी का मतलब है प्रोग्राम। तो समन्वित जनजातीय विकास प्रोग्राम इसका सही आंसर है, यानी ऑप्शन सी। ठीक है, उम्मीद करता हूं प्रश्न आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तीसरे नंबर का जो प्रश्न है वो ये है कि इंदिरा गांधी नहर कमान क्षेत्र में सतत पोषणीय विकास के लिए निम्न इनमें से कौन सा सबसे महत्वपूर्ण कारक है। कुल मिलाकर आपसे पूछा जा रहा है कि इंदिरा गांधी नहर, जिसे हम पहले किस नहर के नाम से जानते हैं, राजस्थान नहर, इस नहर का मेन ऑब्जेक्टिव या उद्देश्य क्या था? कृषि विकास, परितंत्र विकास, परिवहन विकास या फिर भूमि उपनिवेशन। इसका सही आंसर है कृषि विकास, क्योंकि कृषि के ही उद्धार के लिए इंदिरा गांधी नहर परियोजना लाई गई थी। मैंने आपको बताया था कि पश्चिमी राजस्थान का जो हिस्सा है वो एक सूखाग्रस्त हिस्सा है जहां पर पानी नहीं है, इसीलिए इंदिरा गांधी नहर जो पंजाब में हरिके बैराज, हरिके बांध से निकलती है, शुरू हुई थी। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, कृषि विकास। चौथे नंबर का जो प्रश्न है वो ये है कि नियोजन के दो उपागम कौन से हैं। अभी मैंने बताया जस्ट, नियोजन के दो उपागम, खंडीय नियोजन और प्रादेशिक नियोजन। तो खंडीय नियोजन, प्रादेशिक नियोजन, यानी ऑप्शन डी का और खा दोनों नियोजन के दो प्रसिद्ध उपागम हैं। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, का और खा दोनों। पांचवें नंबर का प्रश्न है कि विश्व पर्यावरण और विकास आयोग ने अपनी रिपोर्ट आवर कॉमन फ्यूचर कब प्रस्तुत की? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न। मैंने आप लोगों को बताया था कि पहली रिपोर्ट जिसमें सतत पोषणीय विकास की एक सुस्पष्ट परिभाषा दी गई थी, वो रिपोर्ट थी आर कॉमन फ्यूचर, और इसी को ब्रंटलैंड रिपोर्ट भी बोलते हैं। ये रिपोर्ट आई थी उन्नीस सौ सत्तासी में। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी उन्नीस सौ प्रत्याशी। उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये पांचों ऑब्जेक्टिव जो प्रश्न मैंने बताए हैं बहुत अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। सभी का आंसर आपने सही लगाया होगा। अगर वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है और कोई डाउट होता है तो बिना हिचके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। तो ऑब्जेक्टिव प्रश्नों के बाद अब हम कुछ अति लघुत्तरीय प्रश्नों को देख लेते हैं। पहला अति लघुत्तरीय प्रश्न है, सतत पोषणीय विकास को परिभाषित करें। कुल मिलाकर सस्टेनेबल डेवलपमेंट की हमको डेफिनेशन बतानी है। तो मैंने आप लोगों को बताया था सस्टेनेबल डेवलपमेंट की जो डेफिनेशन परिभाषा our common future report Brundtland report में बताई गई थी, उसमें कहा गया था कि हम मतलब वर्तमान पीढ़ी अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति इस प्रकार करे कि भविष्य की पीढ़ी को कॉम्प्रोमाइज ना करना पड़े और भविष्य की पीढ़ियां भी अपनी आवश्यकता की पूर्ति अच्छे से कर सकें। इसी को क्या बोलते हैं? इसी को बोलते हैं सतत पोषणीय विकास। उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये परिभाषा समझ में आ गई होगी। एक बार हम लोग देख लेते हैं। एक ऐसा विकास जो भविष्य में आने वाली पीढ़ियों की आवश्यकता की पूर्ति को प्रभावित किए बिना वर्तमान पीढ़ी द्वारा आवश्यकता की पूर्ति हेतु किया जाता है, सतत पोषणीय विकास कहलाता है। उदाहरण स्वरूप अगर हम भूमि का जो जल है उपयोग करते समय इस बात का ध्यान रखें कि जल स्तर इतना नीचे ना पहुंच जाए कि वर्षा जल और धरातलीय जल रिस कर अंदर चला जाए। तो इतना नीचे भौम जल ना पहुंच पाए कि भविष्य की जो पीढ़ी है वो भी पूर्ति ना कर सके अपने पीने के पानी के लिए, अपनी प्यास बुझाने के लिए। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को सतत पोषणीय विकास की न केवल परिभाषा समझ में आई होगी, बल्कि आपको रियल जो अर्थ है, एक्चुअल में वास्तविक जो अर्थ है वो भी समझ में आ गया होगा। सातवें नंबर का हम लोग प्रश्न देखते हैं कि हिमाचल प्रदेश के भरमौर जनजातीय क्षेत्रों को नकारात्मक रूप से प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं? भाई हम लोग हमने देखा कि समन्वित जनजातीय प्रोग्राम जो जनजातीय विकास प्रोग्राम जो भरमौर जनजाति के लिए लाया, लाया गया था, बहुत इसके सकारात्मक प्रभाव निकले। साक्षरता बढ़ी, लिंग अनुपात में सुधार हुआ, बाल विवाह रोके, बहुत सी सकारात्मक पॉजिटिव बातें हम लोगों ने इस जनजाति के बारे में देखी जब इसे अधिसूचित जनजाति घोषित किया गया। लेकिन नकारात्मक भी कुछ प्रभाव हम लोगों ने देखे थे। तो नकारात्मक प्रभाव क्या है कि यहाँ की जो जलवायु है वो कठोर जलवायु है, ठीक है। नकारात्मक रूप से प्रभावित करने वाले जो कारक थे इस जनजाति को क्या थे कि यहाँ की जो जलवायु थी वो कठोर जलवायु थी और यहाँ पर आधारभूत संसाधनों का क्या था, अभाव था। बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम वेदर सिचुएशंस यहाँ पर थी, जो जलवायु थी, कुल मिलाकर यहाँ ठंड बहुत ज़्यादा पड़ रही थी, लैंडस्लाइड की घटनाएं बहुत ज़्यादा हो रही थी, आधारभूत संसाधनों का अभाव था, इंफ्रास्ट्रक्चर तो बिल्कुल नहीं था। हाँ, ये बात अलग है कि 1971 में जब इसे 1970 के दशक में जब इसे अधिसूचित जनजाति घोषित किया गया तब स्कूल खुले, हॉस्पिटल्स खुले, सड़कों का जाल बिछा, लेकिन शुरुआत में तो ये जनजाति बुरी तरीके से प्रभावित हुई थी और नकारात्मक कारकों को ही हमें बताना था। तो सातवें नंबर का प्रश्न मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। आठवें नंबर का प्रश्न खंडीय नियोजन से संबंधित है। इसका अर्थ क्या है भाई? खंडीय नियोजन यानी सेक्टोरल अप्रोच, अर्थव्यवस्था के अलग अलग सेक्टर, उनके लिए जो प्लानिंग होती है ना, इसे ही हम लोग खंडीय नियोजन यानी सेक्टोरल अप्रोच बोलते हैं। तो अर्थव्यवस्था के विभिन्न सेक्टरों जैसे कृषि, सिंचाई, विनिर्माण यानी मैन्युफैक्चरिंग, ऊर्जा, निर्माण यानी कंस्ट्रक्शन, परिवहन, संचार, सामूहिक अवसंरचना और विकास के लिए कार्यक्रम बनाना और लागू करना। देखिए थोड़ी थोड़ी इंग्लिश मीनिंग भी आपको पता होनी चाहिए। Agriculture, irrigation, manufacturing, energy, construction, transportation, communication, social infrastructure and development. कुल मिलाकर इन सभी का विकास, अर्थव्यवस्था के अलग अलग सेक्टरों का विकास, इसी को हम लोग बोलते हैं खंडीय नियोजन। तो अर्थव्यवस्था के जो अलग अलग सेक्टर्स हैं उनका जब हम विकास करते हैं तो इसी को खंडीय नियोजन कहा जाता है, और क्षेत्र विशेष का जब विकास करते हैं तो इसे क्षेत्रीय नियोजन या प्रादेशिक नियोजन कहा जाता है। तो उम्मीद करता हूं ये आठवां प्रश्न आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। नवा प्रश्न देखते हैं, भरमौर जनजाति क्षेत्र के निवासियों की दो समस्याएं कौन सी हैं? ठीक है, भरमौर जनजाति क्षेत्र के निवासियों की दो समस्याएं हमें बतानी है। अभी मैंने बताया था कि जस्ट इसकी जो जलवायु है वो क्या है, कठोर जलवायु है भरमौर जनजाति की जो क्षेत्र है उनकी, और आधारभूत संसाधनों का अभाव है। तो दो तरीके से प्रश्न पूछा जा सकता है कि भरमौर जनजाति किस प्रकार जो है वो प्रभावित हो रही है। नकारात्मक कारक यहाँ पर हिमाचल प्रदेश की भरमौर जनजाति के रूप में पूछे गए थे और डायरेक्ट भी आप लोगों से प्रश्न पूछा जा सकता है। ठीक है, तो कठोर जलवायु और आधारभूत संसाधनों का अभाव। दसवें नंबर का प्रश्न हम लोग देख लेते हैं। इंदिरा नहर, इंदिरा गांधी नहर कमान क्षेत्र में उभरी दोहरी पर्यावरणीय समस्याओं को परख कीजिए। कि परख करना है हम लोगों को, बताना है कि दोहरी पर्यावरणीय समस्याएं कौन सी थी। और दूसरे तरीके से प्रश्न पूछा गया है कि इंदिरा गांधी नहर ने शुष्क क्षेत्र की परिस्थिति की अर्थव्यवस्था समाज को रूपांतरित कर दिया। जब जब जो नहर थी ये पंजाब से आई हरिके बैराज से, तो इसने पूरा जो पश्चिमी राजस्थान था इसकी जलवायु को, यहाँ पर रहने वाले लोगों की अर्थव्यवस्था को, जीवन को बहुत अच्छे से प्रभावित किया।
इस क्षेत्र की पर्यावरणीय परिस्थितियों पर इसके नकारात्मक और सकारात्मक दोनों प्रभाव पड़े। सकारात्मक तो सभी को पता है भाई, नहर आएगी, कोई क्षेत्र जहां पर पानी नहीं है तो ऑब्वियस सी बात है कि सकारात्मक प्रभाव तो पड़ेंगे ही। सकारात्मक नकारात्मक दोनों प्रभाव पड़े तो एक नकारात्मक और एक सकारात्मक प्रभाव को हमें बताना है। सकारात्मक तो आप सभी लिख देंगे, ठीक है, नकारात्मक पर विशेष ध्यान देना है कि नकारात्मक कौन सा पड़ा। तो वनीकरण और चारागाह का विकास हुआ, यहां पर भूमि क्या हुई, हरी भरी हो गई, यह एक सकारात्मक प्रभाव पड़ा। भाई पेड़ पौधे लग गए ना, साथ में चारा लग गया जानवरों के लिए, तो ये तो सकारात्मक प्रभाव हो गया। नकारात्मक क्या हुआ कि भाई पानी आ गया तो लोगों ने इतना पानी इकट्ठा करने लगे खेतों में, तो इससे जल भराव की स्थिति पैदा हो गई। और जब किसी मिट्टी में जगह पर अगर पानी भरा होता है तो इससे मृदा लवणता यानी जो सॉल्ट यानी मात्रा या नमक की मात्रा जो होती है मिट्टी में बढ़ जाती है, तो मृदा लवणता जैसी समस्याएं भी यहाँ पर पैदा हुई, ठीक है। तो जल भराव और मृदा लवणता जैसी समस्याएं ये नकारात्मक प्रभाव है, और वनीकरण और चारागाह का विकास ये एक सकारात्मक प्रभाव है। उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये जो 10 प्रश्न हैं ये बहुत अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। वीडियो अगर पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है, और कोई डाउट होता है तो बिना हिचके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। अब कुछ लघुत्तरीय प्रश्न भी देख लें। चलो, पहला जो लघुत्तरीय प्रश्न है यह पूछा गया है ग्यारहवें नंबर का, खंडीय नियोजन और प्रादेशिक नियोजन में अंतर बताइए। तो भाई खंडीय नियोजन का अर्थ क्या है? अर्थव्यवस्था के विभिन्न सेक्टरों का विकास, सेक्टर्स हम लोग अब भी देखे थे। और प्रादेशिक नियोजन का अर्थ क्या है? देश के सभी क्षेत्रों में आर्थिक विकास समान रूप से नहीं हो पाता, इसीलिए विकास का लाभ सभी को पहुंचे इसके लिए योजनाओं ने, योजनाकारों ने प्रदेशों की आवश्यकता के अनुसार नियोजन किया। भाई भारत में हर प्रदेश समान रूप से विकसित नहीं है। गुजरात ज्यादा विकसित है, बिहार उतना ज्यादा विकसित नहीं है। फॉर एग्जाम्पल के तौर पर गुजरात, गोवा जितना विकसित है उतना उत्तर प्रदेश नहीं है। तो हर राज्य अलग अलग रूप से विकसित है, कुछ राज्य पिछड़े हुए हैं, कुछ राज्य आगे निकल गए हैं। तो हमें कमजोर राज्यों को आगे बढ़ाना है, या फिर ऐसे राज्य जो कमजोर हैं, पिछड़े हुए हैं, जहां पर आर्थिक संसाधन बहुत कम है, उनके लिए अलग प्लानिंग करने की आवश्यकता होती है। और जब हम किसी प्रदेश के लिए अलग प्लानिंग करते हैं ना, तो इसे ही हम लोग प्रादेशिक नियोजन बोलते हैं। उम्मीद करता हूं प्रश्न आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। बारहवें नंबर का प्रश्न देख लेते हैं कि मात्र कृषि एवं पशुपालन के विकास से इंदिरा गांधी नहर कमांड क्षेत्र में आर्थिक सतत पोषणीय विकास की अवधारणा को साकार नहीं किया जा सकता, स्पष्ट कीजिए। कुल मिलाकर ऐसा बोला जा रहा है कि सिर्फ कृषि और सिर्फ कृषि और पशुपालन के भरोसे हम लोग इंदिरा गांधी नहर परियोजना में सतत पोषणीय विकास नहीं ला सकते, हमें कुछ और करना पड़ेगा। तो जो कुछ और करना पड़ेगा वही हम लोगों को बताना पड़ेगा कि कुछ और क्या, कि हमें सबसे पहले तो आर्थिक विविधीकरण करना होगा कि लोग खेतीबाड़ी और पशुपालन पर ही निर्भर ना हो, कुछ आय के अन्य स्रोतों को भी ढूंढें, जिससे मान लीजिए कभी कोई एक नकारात्मक स्थिति वहां पर बन गई तो मान लीजिए सूखा पड़ गया, तो सूखा पड़ने के कारण तो फसल चौपट हो जाएगी, आय इनकम के स्रोत बंद हो जाएंगे, तो आप लोगों पर नकारात्मक प्रभाव ना पड़े, इसलिए आप आर्थिक विविधीकरण करें। आप कोई छोटा मोटा बिजनेस भी कर सकते हैं, कुछ और क्रियाकलाप करें। साथ में क्या किया जा सकता है, गांव की आबादी कृषि सेवा केंद्रों और विपणन केंद्रों से जोड़कर उनके बीच प्रकार्यात्मक संबंध हम लोग स्थापित कर सकते हैं कि जो विपणन केंद्र होते हैं, विपणन केंद्र का मतलब होता है जहां पर जो फसल जो होती है बिकती है, उन केंद्रों को गांव की आबादी से हम लोग जोड़ दें तो इससे भी कुछ ना कुछ रोजगार के अवसर सृजित हो सकते हैं। तो बारहवें नंबर का प्रश्न हम लोगों ने देख लिया। तेरहवें नंबर का प्रश्न देख लेते हैं कि भाई नहर कमान क्षेत्र में सिंचाई के लिए जल प्रदान करने में इंदिरा गांधी नहर का महत्व स्पष्ट करना है। भाई महत्व बताना है, पॉजिटिव इंपैक्ट बताना है। दूसरे तरीके से यह प्रश्न पूछा गया है कि इंदिरा गांधी नहर कमान क्षेत्र में नहरी सिंचाई के प्रारंभ होने से उसकी परिस्थिति की अर्थव्यवस्था और समाज रूपांतरित हो गया है, मतलब इतने सारे चेंजेस आ गए हैं, इस कथन का विश्लेषण करें। भाई बताइए। तो हमें कुल मिलाकर इंदिरा गांधी जो नहर है ना उसके पॉजिटिव इंपैक्ट बता देने हैं। तो इंदिरा गांधी नहर क्षेत्र में सिंचाई क्रमशः 1960 और 1980 में शुरू हुई। हमने देखा था ना दो चरण में शुरू हुई थी। सिंचाई के प्रसार ने इस शुष्क क्षेत्र की परिस्थिति की अर्थव्यवस्था और समाज को रूपांतरित कर दिया। पर्यावरणीय परिस्थितियों पर सकारात्मक और नकारात्मक प्रभाव पड़े हैं। तो दोनों सकारात्मक नकारात्मक दोनों प्रभाव पड़े हैं। मृदा लंबे समय तक नहीं, मृदा में लंबे समय तक जल जल उपलब्धता संभव हो सकी। फलस्वरूप वनीकरण और चारागाह कार्यक्रमों से भूमि हरी भरी हो गई। मतलब यहाँ पर जल हो रहा है, जल की बात हो रही है। मृदा में लंबे समय तक जल जो है उपलब्ध नहीं था, अब जब जल आया तो जहां यहाँ पर क्या हो गया, वनीकरण, मतलब पेड़ पौधे लगने लगे और चारागाह जो था वो विकसित हो गया। वायु अपरदन और नहरी तंत्र में बालू निक्षेप की प्रक्रियाएं जो थी वो धीमी पड़ गई। भाई सूखा जब क्षेत्र होता है ना तो इससे क्या होता है, इससे अपरदन होता है, इससे वायु अपरदन बहुत ज्यादा। जब सूखी मिट्टी होती है तो रेत तो बहाकर मिट्टी को कहीं और ले जाती है, तो वायु अपरदन, नहरी तंत्र में बालू निक्षेप की जो प्रक्रियाएं, कहीं कहीं पर रेत के जो टीले विकसित होते थे ना वो अब नहीं होते।
प्रदेश की कृषि अर्थव्यवस्था प्रत्यक्ष रूप से रूपांतरित हो गई, बोए गए क्षेत्र का विस्तार हो गया। लोग पहले मोटे अनाज लगाते थे, अब जल सघन फसलें लगाने लगे जैसे गेहूं, चावल इत्यादि, और कृषि पशुधन उत्पादकता में भी अत्यधिक वृद्धि हुई। तो कुल मिलाकर ये बोला जा रहा है कि दो पॉइंट हमने पढ़े। पहला कि जल उपलब्ध नहीं था तो जल उपलब्ध हुआ तो वनीकरण और चारागाह जो थे वो जो थे विकसित हो गए, और दूसरी बात कि मोटे अनाज से हम लोग जल सघन फसलें लगाने लगे और यहाँ की पूरी अर्थव्यवस्था जो थी वो चेंज हो गई। अब हमें चौदहवें नंबर का दीर्घोत्तरीय प्रश्न देखना है। अब हम दीर्घोत्तरीय प्रश्न देख रहे हैं। चौदहवें नंबर का प्रश्न है कि सूखा संभावित क्षेत्र विकास कार्यक्रमों में लोगों के लिए किस प्रकार के कार्यक्रम चलाए गए हैं, स्पष्ट कीजिए। भाई हम लोगों ने पर्वतीय क्षेत्रों के लिए लोगों के लिए कार्यक्रम देखे, हम लोगों ने सूखे ग्रस्त जो लोग हैं या क्षेत्र हैं उनके लिए कार्यक्रम देखे, फिर हम लोगों ने भरमौर जनजाति और हम लोगों ने लास्ट में इंदिरा गांधी नहर के बारे में पढ़ा था। तो उनमें से एक प्रश्न पूछा गया है कि सूखा संभावी क्षेत्र कार्यक्रमों में लोगों के लिए किस प्रकार के कार्यक्रम चलाए गए, हम लोगों को बताना है। तो सूखा संभावी क्षेत्र विकास कार्यक्रमों में लोगों के लिए निम्न प्रकार के कार्यक्रम चलाए गए। देखिए यहाँ पर जिस प्रकार पॉइंट में आंसर लिखे गए हैं ना, वैसे ही आपको भी लिखना है, साफ सफाई से आंसर लिखना है, अपनी राइटिंग स्किल्स पर मेहनत करनी है। एग्जामिनर आपकी कॉपी को देखकर आपको जज करने वाला है, आपके चेहरे को वो नहीं देखता, ना उसको इंटरेस्ट है आपको देखने में। आपकी कॉपी ही आपकी जो पूरी व्यक्तित्व या आपकी पर्सनालिटी है ना वो बताती है। तो अच्छे से आंसर आप लोगों को लिखना है, राइटिंग प्रैक्टिस करनी है, पैराग्राफ में आंसर लिखें, पॉइंट में आंसर लिखें ताकि अट्रैक्टिव दिखे आंसर। ठीक है, तो कौन कौन से कार्यक्रम चलाए गए हैं एक बार हम देख लेते हैं। इस कार्यक्रम की शुरुआत पहली बात तो चौथी पंचवर्षीय योजना में हुई। इसका उद्देश्य सूखा संभावी क्षेत्रों में लोगों को रोजगार उपलब्ध करवाना था और इसके प्रभाव को कम करने के लिए उत्पादन के साधनों को विकसित करना था। तो ये तो उद्देश्य था सूखा संभावी क्षेत्र का। पांचवी पंचवर्षीय योजना में इस कार्यक्रम के अंतर्गत अधिक श्रम की आवश्यकता वाले सिविल निर्माण कार्यक्रमों पर बल दिया। मैंने आप लोगों को बताया शुरुआत में सूखा संभावित क्षेत्र के अंतर्गत जो लोग रहते थे उनको शिफ्ट किया कहां पर, सिविल निर्माण कार्यक्रम में, मतलब उनसे कंस्ट्रक्शन काम जो है वो कराए जाने लगे और इस प्रकार उनको क्या दिया, रोजगार दिया। बाद में हमने क्या किया कि जो लोग थे उनको सिंचाई परियोजनाएं, भूमि विकास कार्यक्रमों में, वनीकरण, चारागाह विकास कार्यक्रमों में भी शामिल जो था वो करने लगे। गांव में आधारभूत संरचना जैसे विद्युत, सड़क, बाजार, ऋण सुविधाओं और सेवाओं पर भी क्या किया, क्या दिया हम लोगों ने, बल दिया। इससे उन्हें क्या मिला, रोजगार मिला। और पांचवी चीज के अंतर्गत हमने इस क्षेत्र के विकास की रणनीति में जल, मिट्टी, पौधों, मानव और पशु जनसंख्या के बीच एक पारिस्थितिकीय संतुलन स्थापित किया। कुल मिलाकर हम लोगों ने कॉम्प्रिहेंसिव डेवलपमेंट पर ध्यान दिया। हमने सिर्फ वहां के लोगों पर नहीं, वहां पाई जाने वाली मिट्टी, वहां पाए जाने वाले जल संसाधन, वहां पाए जाने वाले जानवर, वहां पाए जाने वाली पेड़ पौधों पर भी विशेष रूप से ध्यान दिया। ओवरऑल हम लोगों ने पूरे जो पारिस्थितिकीय तंत्र है ना, उसमें परिवर्तन लाए और इस प्रकार सूखा क्षेत्र विकास कार्यक्रम जो था वो सफल हुआ। आज की इस वीडियो सीरीज का वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, दीर्घोत्तरीय प्रश्न जो है वो ये है कि भरमौर क्षेत्र के विकास के लिए क्या कदम उठाए गए एवं इसके इसके क्या सामाजिक और आर्थिक प्रभाव पड़े, हम लोगों को बताना है। तो अभी तक आप लोगों को वीडियो पसंद आ गई है, पूरे चौदह प्रश्न हम लोगों ने बहुत अच्छे से डिस्कस किए हैं। अगर क्लियर हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए फटाफट वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है और कोई डाउट होता है तो बिना हिचके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। भरमौर क्षेत्र के विकास के लिए क्या कदम उठाए गए हैं हम लोग एक बार देख लेते हैं। यह क्षेत्र विकास योजना भरमौर क्षेत्र के निवासियों की जीवन गुणवत्ता को सुधारने व हिमाचल के अन्य प्रदेशों के समानांतर विकास के उद्देश्य से शुरू की गई थी। भाई हमारा उद्देश्य क्या था कि भरमौर जनजाति जो है उनके जीवन स्तर में क्या हो, सुधार हो और साथ ही साथ जो प्रदेश के अन्य इलाके हैं उनके साथ जो है इनकी विकास की जो धारा है वो चल सके। इसके लिए हम लोगों ने बहुत से कदम उठाए, जैसे कि आधारभूत अवसंरचनाओं जैसे विद्यालयों, अस्पतालों का हमने क्या किया, विकास किया। हमने स्वच्छ जल, सड़कों और संचार तंत्र, बिजली की उपलब्धता क्या कराई, सुनिश्चित कराई। हमने कृषि के नए और पर्यावरणीय अनुकूल तरीकों को प्रोत्साहित किया। साथ ही साथ हमने पशुपालन के वैज्ञानिक तरीकों को प्रोत्साहित किया। इसके सामाजिक और आर्थिक लाभ हम लोगों को डिस्कस करने हैं। तो इसका प्रभाव क्या पड़ा कि जनसंख्या या साक्षरता में जो थी वो वृद्धि हुई। मैंने बताया भी था कि 1.88 प्रतिशत साक्षरता थी महिलाओं की, सोच कर देखिए 70 के दशक में, और बाद में मैंने बताया कि अब 70 परसेंट तक जो थी वो पहुंच गई। तो जनसंख्या में साक्षरता बढ़ी, विशेष रूप से स्त्री जो साक्षरता थी उसमें सुधार हुआ। यहाँ पर आप आंकड़े भी लिख सकते हैं, चैप्टर में आपको कुछ डेटा दिया गया है कि 70 के दशक में 1.88 परसेंट थी और जो थी 2001 में तो 42 परसेंट हो गई और बाद में और बढ़ गई 2011 की जनसंख्या में। तो जब इस तरीके के डेटा आप ऐड कर देते हैं ना तो वैल्यू एडिशन हो जाता है आपके आंसर्स में, ठीक है। दूसरा, हम लोगों पर क्या, हम लोग मतलब जो भरमौर जनजाति है उस पर क्या सामाजिक और आर्थिक प्रभाव पड़ा। दालों एवं अन्य नकदी फसलों के उत्पादन में वृद्धि हुई। अब दालें और जो अन्य नकदी कैश क्रॉप्स थी उनके उत्पादन में क्या हुई, बढ़ोतरी हुई। जो बाल विवाह जैसी कुरीतियां थी उनसे मुक्ति मिली, लिंग अनुपात में सुधार हुआ और लोगों के जीवन स्तर में वृद्धि हुई। तो ये सब पॉजिटिव इंपैक्ट पड़े अगर भरमौर जनजाति की बात की जाए, ये सभी आप लोगों को पता होने चाहिए सकारात्मक प्रभाव भरमौर जनजाति के ऊपर। और नकारात्मक कारक तो हम लोग देख ही चुके हैं कि कठोर जलवायु और आधारभूत संरचना का अभाव जो पहले हुआ करता था, लेकिन अब भरमौर अपलिफ्ट हो चुकी है ये जनजाति, इस पर बहुत ज़्यादा पैसा खर्च और बहुत नियोजित तरीके से काम किया गया है सरकारों के द्वारा। तो उम्मीद करता हूं वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। इसी तरीके से सीबीएसई बोर्ड के साथ Delhi board, Bihar board, UP board, MP board और राजस्थान बोर्ड में Magnet Brains आप लोगों को क्लासेस प्रोवाइड करता है। साथ ही साथ वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश की क्लासेस भी Magnet Brains चैनल द्वारा चलाई जा रही हैं। www.magnetbrains.com ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है, जिसका इंटरफेस आप मेरे पीछे यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर सारे कोर्सेज अपडेटेड फॉर्म में सिंक्रोनाइज वे में आप लोगों को नजर आ जाएंगे। किसी भी तरीके की कोई दिक्कत आप लोगों को महसूस नहीं होगी। डे टू डे अपडेट्स के लिए आप हमारे सोशल मीडिया चैनल्स के साथ जुड़ सकते हैं। जिन सोशल मीडिया चैनल्स पर हम उपलब्ध हैं वो हैं YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Telegram और व्हाट्सएप चैनल। आपको करना क्या है, इन सभी चैनल्स को सब्सक्राइब कर लेना है। आज की इस वीडियो को ढेर सारा प्यार देना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है और कोई डाउट होता है तो बिना हिचके कमेंट बॉक्स में कमेंट करके डाउट पूछ लेना है। ई नोट्स और ई बुक्स के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं Next Video में। Thank you, thank you so much.